air force की तैयारी करने वाले धुरंधरों, त्रिकोणमिति में, trigonometry में लूसेंट की बुक से हम लोग 66 क्वेश्चन लगा चुके हैं और अब पहुंच गए हैं क्वेश्चन नंबर 67 पे। बहुत सारे फार्मूले हम लोग याद किए हैं क्योंकि त्रिकोणमिति में बहुत फार्मूले होते हैं और कुछ मान भी याद किए हैं, साइन साठ का मान, साइन तीस का मान, साइन नब्बे का मान। कुछ और मान याद करने होते हैं हम लोगों को जब हम आगे त्रिकोणमिति में बढ़ते हैं तो कुछ और भी मान हम लोगों को याद करने पड़ते हैं। अब वो मान आज आपको हम याद कराते हैं। सबसे पहले आपको याद करना है साइन अट्ठारह का मान, फिर अट्ठारह दूना छत्तीस, फिर अट्ठारह तिहाई चौवन, फिर अट्ठारह चौको बहत्तर। साइन अट्ठारह, साइन छत्तीस, साइन चौवन, साइन बहत्तर का मान याद करना है हम लोगों को। तो साइन अट्ठारह का मान आप याद कर लीजिए, root five minus one by four होता है, और साइन छत्तीस का मान रूट में ten minus two root five by four होता है। साइन फिफ्टी फोर का मान root five plus one by four होता है और रूट में ten plus two root five by four ये होता है साइन सेवेंटी टू का मान। इसको याद कर लेना है, इसको एकेडमिक लेवल पर सब सिद्ध भी कराया जाता है, सब नहीं एक दो ठो सिद्ध कराया जाता है इलेवेंथ क्लास में, आप भी किए होंगे, लेकिन इसको याद कर लेना है कंपटीशन लेवल पे। अच्छा, ये भी आपको ध्यान देना है, ये भी ध्यान देना है कि अगर साइन अट्ठारह का मान root five minus one by four होता है तो फिर कॉस सेवेंटी टू का मान भी यही होगा। साइन और कॉस के मान हमेशा बराबर होंगे अगर कोणों का योगफल 90 हो। अगर कोणों का योगफल 90 अंश है तो साइन कॉस के मान बराबर होंगे। जितना साइन 18 का मान होगा उतना ही कॉस बहत्तर का मान भी होगा, क्योंकि 18 और बहत्तर कितना होता है 90। जो साइन 36 का मान होगा वही कॉस चौवन का मान भी होगा, क्योंकि छत्तीस चौवन का योगफल होता है नब्बे।
जो साइन चौवन का मान वही कॉस छत्तीस का मान होगा, और जो साइन बहत्तर का मान है वही कॉस अट्ठारह का मान होगा। इतना आपको याद कर लेना है आज के क्लास में। तो इसको अपने फार्मूले वाले बुक में, कॉपी में नोट कर लेना है और इसको याद कर लेना है। अब ये जो क्वेश्चन है, जैसे आप देख रहे हैं पहला क्वेश्चन है, सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन है आज का पहला, कि साइन अट्ठारह का मान कितना होता है। तो आपको याद रखना है कि साइन अट्ठारह का मान होता है root five minus one by four. फिर आपको कॉस अट्ठारह का मान याद करना है, तो कॉस अट्ठारह देख लीजिए होता है रूट फाइव, रूट में ten plus two root five by four, तो रूट में ten plus two root five by four ये कॉस अट्ठारह का मान होता है। फिर कॉस छत्तीस का मान, कॉस छत्तीस का मान वही होता है जो साइन चौवन का मान होता है, यानी कि root five plus one by four. तो root five plus one by four पे आप टिक लगा देंगे अगर कॉस छत्तीस का मान पूछा जाए। साइन छत्तीस का मान, साइन छत्तीस का मान आपको याद रखना है रूट में ten minus two root five by four, यानी कि साइन छत्तीस का मान होगा ये बी वाला ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये मान याद करने के बाद चार क्वेश्चन हम लोग लगा लेंगे। अब question number seventy one, question number seventy one में क्या है, वन में टेन स्क्वायर घट रहा है और वन में टेन स्क्वायर जुड़ रहा है। अगर ये क्वेश्चन आपके सामने आता है तो आपको ये सोचना है, ये सोचना है कि क्या आप कोई ऐसा फार्मूला त्रिकोणमिति में पढ़े हैं कि वन में टेन स्क्वायर घटे और फिर वन में टेन स्क्वायर जुड़े। जरूर पढ़े हैं। कॉस टू ए का चार फार्मूला आपको बताए थे और चौथा फार्मूला यही था कि वन माइनस टेन स्क्वायर जितना भी कोण है उसका आधा और वन प्लस टेन स्क्वायर जितना भी कोण है उसका आधा। अब ये जो क्वेश्चन है उसका रूप रंग ढंग लेफ्ट हैंड साइड नहीं राइट हैंड साइड की तरह है। तो अगर दिया गया चीज राइट हैंड साइड के जैसा है तो हम उसको बदल देंगे लेफ्ट हैंड साइड में। तो हमको क्या लिखना है, कॉस टू, टू लिखना है, और जो कोण यहाँ पर प्रिंटेड है वही क्वेश्चन प्रिंट कर देना है, वही क्वेश्चन छाप देना है। तब हमको मिलेगा कॉस दो का गुणा जब पहले वाले में होगा तो पाई बाई टू, और फिर मिलेगा टू थीटा, तो ये हो जाएगा नब्बे माइनस टू थीटा, ये हो जाएगा कॉस नब्बे माइनस टू थीटा। और कॉस नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस नब्बे माइनस थीटा होता है साइन थीटा। यहाँ पर थीटा की जगह टू थीटा है, तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया साइन टू थीटा। तो ये जो साइन टू थीटा वाला ऑप्शन है बस उसी पर लगा देना है टिक। क्वेश्चन नंबर 72 अब लगाना है, और क्वेश्चन नंबर 72 में क्या है, tan pi by four plus theta into tan pi by four minus theta, यानी कि यहाँ पर लग जाएगा टेन ए प्लस बी का फार्मूला और यहाँ पर टेन ए माइनस बी का। तो पहले लगाया जाए गुणे, यहाँ पर लिख दे रहे हैं टेन ए प्लस बी का, तो क्या होता है tan A plus tan B upon one minus tan A और टेन बी। यहाँ पर टेन ए माइनस बी का फार्मूला लगेगा जो कि होता है टेन ए यानी pi by four minus tan B, अरे ये तो साइन लिख रहे हैं, टेन बी यानी कि बी की, बी की जगह पर क्या है theta, upon one plus tan A यानी pi by four tan B यानी कि थीटा।
अब देखिए टेन पाई बाई फोर का मतलब है टेन पैंतालीस अंश। पाई बाई फोर को अंश में बदलेंगे तो कितना आएगा? पैंतालीस अंश। और टेन पैंतालीस का मान होता है वन, तो ये हो जाएगा one plus tan theta upon one minus. अब देखिए टेन पैंतालीस की जगह जब वन रखेंगे तो यहाँ पर टेन थीटा ही तो बचेगा, एक का गुणा होने पर टेन थीटा ही आएगा। अब टेन पैंतालीस का मान one minus tan theta upon one plus tan पैंतालीस का मान होता है वन, तो यहाँ पर बचेगा टेन थीटा। अब बड़े सम्मान के साथ इसको ब्रैकेट में करिए और one plus tan theta, one plus tan theta को काट दीजिए, इन्हें भी सम्मानित करके काट दिया जाए और इस तरह से सब कट उठ गया तो बचा वन। जब ऐसे ऊपर नीचे कट के बचता है तो वन बचता है, जब घटता है तब जीरो बचता है। तो यहाँ पर बच गया वन। अब क्वेश्चन नंबर लगाना है seventy three. Question number seventy three लगाया जाए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री में देखिए साइन, दो दो साइन माइनस हो रहे हैं और बड़ा कोण पहले है, छोटा कोण बाद में, और नीचे दो दो कॉस ऐड हो रहे हैं, लेकिन छोटा कोण पहले है और बड़ा कोण बाद में। तो आपको क्या करना चाहिए, जब इसको नोट करना चाहिए तो sine seven theta minus sine five theta, ये ठीक है, बड़ा कोण पहले और छोटा कोण बाद में। लेकिन नीचे वाला नोट करते समय कॉस सेवन थीटा पहले नोट कर लेना चाहिए और फिर बाद में नोट करना चाहिए plus cos five theta. Five theta को बाद में, छोटा कोण बाद में नोट करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अब इसको लगाया जाए, ऊपर लग जाएगा sine C minus sine D का फार्मूला। उस फार्मूले में पहले कौन होता है कॉस, बाद में होता है साइन, और नीचे लग जाएगा दो कॉस को जोड़ने वाला formula cos C plus cos D, तो इसमें दोनों बार होता है कॉस, इस फार्मूले में दोनों बार होता है कॉस।
तो अब क्या करना है, दोनों को जोड़ देना है, तो बारह थीटा, बारह थीटा बाई टू, अब फिर दोनों को घटा देना है तो टू थीटा बाई टू, जोड़ेंगे तो बारह थीटा, सात पाँच बारह, और घटाएंगे तो टू थीटा, सात में से पाँच घटेगा दो बचेगा, ये दो हो जाएगा कैंसिल, ये कॉस कॉस एकदम बराबर हैं कैंसिल, यहाँ दो से दो कैंसिल तो बचेगा साइन थीटा, और यहाँ दो से दो कैंसिल तो बचेगा कॉस थीटा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा कितना हो जाएगा टेन थीटा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा हो जाएगा टेन थीटा। तिहत्तरवां क्वेश्चन टेन थीटा पे टिक लगा दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि one plus cos two x का अधिकतम मान कितना होगा। देखिए ये जो वन है वो तो वन ही रहेगा, वन के बगल में जो है और वो पॉजिटिव है, बगल वाला पॉजिटिव है तो बगल वाला जब खूब बड़ा होगा तो पूरे चीज़ का मान खूब बड़ा आएगा, और जब बगल वाला खूब छोटा होगा तब खूब छोटा आएगा। तो अगर आप पता लगाना चाहते हैं कि इस पूरे का अधिकतम मान कितना होगा तो जो कॉस का अधिकतम मान होता है वन, वही लिख दीजिए। अब बगल में वन पहले से है तो वन और वन कितना हो गया टू, वन और वन हो गया टू। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का आंसर हो गया टू, इसका अधिकतम मान होगा two. Question number seventy five, seventy fifth question में हमको क्या करना है, कॉस पे पावर फोर है और साइन पे पावर फोर है, बीच में है माइनस, तो इसका मान किसके बराबर होगा ये हमको पता लगाना है। तो देखिए अगर कॉस पे पावर फोर माइनस साइन पे पावर फोर है तो कॉस पे पावर फोर को कॉस स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं, बीच में माइनस है। साइन पे पावर फोर को साइन स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं, थीटा छूट गया, साइन ये स्क्वायर। और अब यहाँ पर लगा सकते हैं, बड़ी मच्छर है, A square minus B square का formula, A square minus B square का फार्मूला। तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए माइनस बी माइनस बी, दोनों ब्रैकेट में आई हुई दोनों चीजें, दोनों ब्रैकेट में आई हुई दोनों चीजें फार्मूला होती हैं। Sine square theta plus cos square theta होता है वन, और cos square theta minus sine square theta, बहुत से लोगों को ये डाउट होता है ये माइनस वन होगा। माइनस वन तब होता है ना जब दोनों माइनस में होते, minus cos square theta minus sine square theta. अगर cos square theta minus sine square theta है तो ये फार्मूला होता है कॉस टू थीटा का, ये फार्मूला होता है कॉस टू थीटा का। तो one into cos two theta, इसका मतलब है कि कॉस टू थीटा आंसर होगा। यहाँ पर आपको लगा देना है कॉस टू थीटा पे टिक। अगला क्वेश्चन है कि टेन पचहत्तर का मान कितना होगा। आप पिछले वीडियोज में देखिए, कहीं ना कहीं हम साइन पंद्रह, कॉस पंद्रह, टेन पंद्रह, टेन पचहत्तर, साइन पचहत्तर, कॉस पचहत्तर, इन सब के मान लिखवाए हैं। टेन पचहत्तर का मान आपको याद रखना है। टेन पचहत्तर का मान होता है root three plus one upon root three minus one. ये टेन पचहत्तर का मान आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है कि साइन एक सौ पाँच प्लस कॉस एक सौ पाँच कितना होगा। तो साइन में कॉस जुड़ रहा है, साइन में कॉस जुड़ना कोई बहुत बढ़िया बात नहीं है, साइन में साइन जुड़ना चाहिए। तो साइन एक सौ पाँच प्लस कॉस एक सौ पाँच का मान अगर आपको निकालना है तो हमसे सीखिए तरीका। साइन एक सौ पाँच को नोट करके प्लस कॉस एक सौ पाँच, अगर नब्बे प्लस पंद्रह लिख लेंगे, नब्बे प्लस पंद्रह, हर एक सौ पाँच को बदलने का सबसे सही तरीका है कि उसको लिख लिया जाए नब्बे प्लस पंद्रह, क्योंकि हम लोगों के पास नब्बे के लिए फार्मूला होता है। नब्बे प्लस थीटा अगर है, नब्बे से ज़्यादा है, तो वो होगा दूसरे चतुर्थांश में। दूसरे में साइन होता है धनात्मक और नब्बे के लिए साइन बदल जाता है कॉस में। ये सब बातें पहले बताई जा चुकी हैं।
दूसरे चतुर्थांश में कॉस होता है निगेटिव और 90 के लिए कॉस बदल जाता है साइन में। कॉस 15 का मान याद रखना है root three plus one upon two root two, आपके फार्मूले वाले में लिखा होगा, हम बताए थे। और साइन 15 का मान याद रखना है क्या, root three minus one upon two root two. अब दोनों का एलसीएम हो गया टू रूट टू, दोनों का एलसीएम हो गया टू रूट टू, और यहाँ बचा रूट थ्री प्लस वन, फिर माइनस रूट थ्री और फिर प्लस वन, क्योंकि माइनस माइनस मिलके हो जाएंगे प्लस। तो ये root three minus root three दोनों कैंसिल हो गया, दोनों कैंसिल हो गया। अब वन और वन कितना बचा, टू, टू के नीचे टू रूट टू, तो ये दो दो कट गया, तो बच गया वन बाई रूट टू, ये बच गया वन बाई रूट टू। अगर आप इस साइन को न बदलते, ऐसे ही रहने देते और इसको लिख देते साइन पंद्रह और यहाँ पर साइन एक सौ पाँच ही रहने देते, तो आप यहाँ पर sine C minus sine D का फार्मूला लगाकर भी ये आंसर प्राप्त कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आया है, इस क्वेश्चन का आंसर आया है वन बाई रूट टू। तो कहाँ गया क्वेश्चन है, ये था ना, हाँ देखिए ये वन बाई रूट टू यहाँ पर है, उसी पर आप टिक लगा देंगे। सतहत्तर तक लगाइए, ये सब जो फार्मूले बीच बीच में आ रहे हैं वो याद कीजिए। अब आगे आपको बताएंगे अगले क्लास में।